तो हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस video में हम बात करने वाले हैं कि दोस्तों जय फेयरवेल इवेंट जो आया हुआ है दोस्तों, उसमें आपका ग्लूवल का स्किन जो दिया गया है दोस्तों वो आपको कैसे मिलेगा और किस दिन मिलेगा, इसके बारे में हम बात करेंगे।
I bring you the I bring you the Another lap complete.
साथ में दोस्तों ये भी बात करेंगे कि हमारा Jai character जो है दोस्तों वो आप सभी को कैसे मिलेगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और चैनल पे नहीं आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं फ्री फायर से रिलेटेड वीडियो हमेशा अपने चैनल पे लाते रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों चलते हैं हम अपने इवेंट में। उससे पहले मैं बता दूं कि दोस्तों यहाँ पर जो है, सॉरी मैंने थोड़ी सी गलती कर दी थी, यहाँ पर जो है दोस्तों आपको एक ही गन की स्किन मिलने वाली है। तो यहाँ पर याद रखिए दोस्तों सिर्फ 24 जुलाई को जो है दोस्तों ये टोकन, एक टोकन आपको मिलेगा। उस उसी टोकन से जो है दोस्तों आपको इनमें से कोई भी एक गन को आपको चूज़ करना होगा। याद रखिए दोस्तों ये जो ए के फोर्टी सेवन गन की स्किन है दोस्तों ये हमें ऑलरेडी मिल चुकी है दोस्तों, तो इसलिए फिर से आप इसी को एक्सचेंज मत कर लेना, नहीं तो क्या होगा कि आपको इसके बदले में जो है एफ एफ टोकन दे दिया जाएगा। ए डब्ल्यू एम चलाते होंगे तो ही दोस्तों इसको लेना, नहीं तो मेरा रिकमेंड है कि दोस्तों आप एम सिक्सटी या नहीं तो दोस्तों आप एम यू एम पी की स्किन ले लेना आपके लिए बेस्ट रहेगा। और अगर इसमें भी थोड़ी सी कंफ्यूजन है आपको तो मैं बता दूं कि दोस्तों एम सिक्सटी गन बहुत से कम लोग यूज़ करते हैं, हालांकि आप यूज़ करते हो तो ले लेना, लेकिन दोस्तों यू एम पी हर कोई यूज़ कर लेता है शॉर्ट रेंज के लिए। तो आप देख लेना कि दोस्तों कौन सा स्किन आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो चलिए दोस्तों हम अपने इवेंट में आ चुके हैं जहां से हमें Gloo Wall की स्किन मिलने वाली है। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों रिडीम प्राइस में आने के बाद जो है दोस्तों आपका रिडीम वाला जो भी रिवॉर्ड है दोस्तों रिडीम करने के लिए वो आपको देखने को मिल जाएगा। इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ से टोकन कलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आपको नहीं पता कि किस तरह से टोकन कलेक्ट करना है तो दोस्तों एक वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसे जाकर देखिए। उसके बाद जो है दोस्तों इस वीडियो को देखिए। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बता दूं कि ये जो दोनों रेयर आइटम आपको दिख रहे हैं दोस्तों, Jai character और Gloo Wall की स्किन, इनमें से दोस्तों किसी एक रिवॉर्ड को ही आप रिडीम कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों आपके पास गोल्डन मैगजीन का सिर्फ एक ही टोकन दिया जा रहा है। तो इसलिए दोस्तों दोनों में से किसी एक आइटम को ही आप रिडीम कर सकते हो। तो याद रखिए दोस्तों आपको Gloo Wall की स्किन तभी मिलेगी जब आपके पास Jai character जो है दोस्तों परमानेंट होगा, तभी जाकर मिलेगा, नहीं तो दोस्तों आपके पास कोई रास्ता नहीं है कि दोस्तों आप सबसे पहले Jai character ही लो। तो अगर आपके पास जो है दोस्तों Jai character पहले से है, जो कि दोस्तों पिछला इवेंट में Jai character सभी को दिया गया था दोस्तों फ्री में, तो अगर आपके पास ऑलरेडी है Jai character तो आप Gloo Wall की स्किन ले सकते हो दोस्तों। नहीं तो अगर आपके पास परमानेंट Jai character नहीं है तो आप जाके स्टोर से जाकर आप खरीद सकते हो। खरीदने के बाद जो है दोस्तों इसे आसानी से आप जाकर ले सकते हो दोस्तों Jai character का Gloo Wall. तो याद रखिए दोस्तों, और जिसके पास ऑलरेडी Jai character है उनको मैं बता दूं कि दोस्तों इसका रिवॉर्ड अभी रिडीम नहीं हो पा रहा होगा, क्योंकि दोस्तों इसका पीक डे आने वाला है जो कि दोस्तों आएगा 24 जुलाई को। उस दिन इस Gloo Wall की स्किन को आप रिडीम कर सकते हो। लेकिन याद रखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया कि आपके पास Jai character जो है परमानेंट होना चाहिए, तभी आप रिडीम कर पाओगे। तो उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल पर नहीं आया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।